Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, हर स्टूडेंट का सपना होता है कि वो government medical college से mbbs करे, लेकिन हमारे इंडिया में government medical college की इतनी सीटें नहीं हैं कि स्टूडेंट को admission मिल सके। 25 लाख स्टूडेंट्स अभी Exam में बैठे हैं, इनमें ऐसे काफी स्टूडेंट हैं जिनका परफॉर्मेंस पहले तो ऐसा अच्छा था डीटीएस वगैरह में, लेकिन Exam में वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए। अभी government medical college उनको मिल पाना मुश्किल है और वो सोच रहे हैं कि हमारा किसी private medical college में admission हो जाए, क्योंकि ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट हैं जिनके अटेम्प्ट्स काफी हो चुके हैं, वो और इस साल admission लेना ही चाह रहे हैं। तो ऐसे दो पॉपुलर स्टेट हैं जिनमें जिन कैंडिडेट्स के government में होने के चांसेस नहीं होते हैं, तो वो private के लिए इन दो स्टेट्स में अपना भाग्य आजमाते हैं। सबसे पहले है कर्नाटका और केरला। इन दोनों कॉलेजेस, स्टेट के कॉलेजेस की fees कम है और इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह, स्टडी वगैरह का जो लेवल है वो अच्छा है, इसलिए इन दो स्टेट में स्टूडेंट admission लेना पसंद करते हैं। इन दोनों स्टेट्स के जो application form है mbbs, bds के लिए, वो पहले ही फिल किए जा चुके हैं। केरला स्टेट में ऐसा होता था कि Exam से पहले application form फिल किए जाते थे, लेकिन इस बार कर्नाटका स्टेट में भी पहले ही फॉर्म फिल किए जा चुके थे। अभी नीट का Exam हो चुका है। अब इस नीट के Exam में कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको अभी government college नहीं मिल पाएगी और वो ये सोच रहे हैं कि कर्नाटका और केरला में मैं admission ले लेता हूं, लेकिन उनका फॉर्म फिल नहीं हुआ है। तो उनके लिए Good News ये है कि इन दोनों स्टेट के फॉर्म फिर से रीओपन होंगे। इन दोनों स्टेट्स ने अपने वेबसाइट पर ये नोटिस डाल दिया है कि इनके फॉर्म रीओपन होंगे। तो ऐसे कैंडिडेट जो कर्नाटका और केरला के फॉर्म्स फिल करना चाहते हैं, उनके लिए ये Good News है कि वो फॉर्म फिल कर सकते हैं। अब इनके फॉर्म कब ओपन होंगे इसके बारे में इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले कर्नाटका स्टेट के बारे में बात कर लेते हैं। ये फॉर्म उन कैंडिडेट्स को फिल कर देना चाहिए जिनके 520 से Marks ऊपर आ रहे हैं और उनका बजट 10 से 13 लाख के नियर बाई है। वो कैंडिडेट इस फॉर्म को अवश्य फिल करें। यहां पर कुछ कॉलेजेज हैं जिनमें काफी कम fees पर भी admission होता है, जैसे केरला के चार कॉलेजेस हैं उनमें कम fees पर admission हो जाता है, बाकी कॉलेज में थोड़ा सा आपका एक लाख का बजट और बढ़ जाता है। तो वो मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखा है, या फिर आप हमारी बुक की हेल्प भी ले सकते हैं जिसमें हर एक कॉलेज का बजट दिखाया गया है कि कितना बजट है किस कॉलेज का। तो सबसे पहले हम केरला स्टेट के बारे में बात कर लेते हैं कि केरला स्टेट के फॉर्म कब रीओपन होंगे। तो केरला स्टेट के फॉर्म पहले तो भरे जा चुके हैं, लेकिन इसके फॉर्म अभी दोबारा रीओपन होंगे। इसकी जो वेबसाइट है वो C E E dot Kerala dot G O V dot in oblique K E A M two zero two four oblique है।
इस पर आप विजिट करेंगे, विजिट करेंगे तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ क्लियरली लिखा है candidate portal for medical and architecture courses will be opened at at a later time. तो मतलब कहने का ये है कि जो medical के फॉर्म हैं, medical के फॉर्म हैं mbbs के लिए, वो फॉर्म बाद में ओपन किए जाएँगे। अभी इंजीनियरिंग और फार्मेसी के लिए फॉर्म ओपन है, कैंडिडेट पोर्टल ओपन है। तो ये जो फॉर्म है ये Result से पहले भी ओपन हो सकते हैं और Result के बाद भी ओपन हो सकते हैं। तो आपको इस वेबसाइट पर प्रॉपर विजिट करते रहना है। ये कब ओपन होते हैं मैं आपको एक बता देता हूं कि ये सिर्फ तीन दिन के लिए या चार दिन के लिए ओपन होंगे, उसके बाद क्लोज हो जाएंगे और केरला में उसके बाद कोई चांस नहीं मिलेगा फॉर्म अप्लाई करने का। तो ये तीन चार दिन हो सकता है Result से पहले भी ओपन हो जाएं या फिर Result के बाद भी ओपन हो जाएं, लेकिन ये ओपन जरूर होंगे तीन चार दिन के लिए। ऐसा आप नोटिस भी देख रहे हैं कि इनका जो medical का पोर्टल है वो बाद में रीओपन होगा। अब जब भी ये रीओपन होगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे, फिर भी आप इस वेबसाइट पर विजिट करते रहें। तो ये तो थी केरला की बात। केरला के कॉलेजेस के बारे में यहाँ मैं फिर बता देता हूँ, 19 private कॉलेजेस हैं जिनकी fees आपको 10 लाख के नियर बाई पड़ती है। जो चार कॉलेजेस मैंने आपको बताए हैं, जुबली मिशन है, पुष्पगिरी है, मलंकारा, ये कॉलेज हैं, इनकी fees एक लाख रुपए इनसे कम पड़ती है, यानी कि 9 लाख रुपए तकरीबन पड़ जाएगी। और बाकी कॉलेजेस की fees 10 लाख रुपए पर ईयर की fees पड़ती है। साढ़े चार साल के लिए ये fees लगती है केरला के कॉलेजेस में। और वहां 15% सीटें हैं। अदर स्टेट कैंडिडेट वहां के private medical college में admission ले सकते हैं और उनके लिए ही ये फॉर्म रीओपन होगा। हालांकि जो वहां के government कैंडिडेट हैं वहां के लिए भी ये फॉर्म रीओपन होगा। तो अभी बात करते हैं कर्नाटका स्टेट की। तो कर्नाटका स्टेट का फॉर्म भी तीन दिन के लिए रीओपन होगा और ये Result के बाद होगा। ये कर्नाटका ने बाकायदा नोटिस दे दिया है। कर्नाटका स्टेट की जो वेबसाइट है C E T online dot Karnataka dot G O V dot in oblique K E A oblique NEET two zero two four होगा। यहाँ पर ये टू थ्री का पोर्टल है, यहाँ पर टू फोर होगा। यहाँ इस वेबसाइट पर आप विजिट करेंगे, आप इतनी वेबसाइट पर विजिट कर लें, C E T online dot Karnataka dot G O V dot in, इतनी पर वेबसाइट पर विजिट करेंगे तो इस प्रकार का पोर्टल आएगा। यहाँ पर आपको कन्नड़ और इंग्लिश का ऑप्शन आएगा। इंग्लिश सब्जेक्ट यहाँ चूज कर लें, आप इंग्लिश लैंग्वेज चूज कर लें। admission का यहाँ ऑप्शन मिलेगा, admission पर क्लिक करेंगे तो यूजीसीईटी 24 का ऑप्शन मिलेगा। हालांकि यहाँ उसके बाद में यूजी NEET 24 का ऑप्शन मिल जाएगा आपको, वो मैं आपको बता दूंगा कहां पर मिलेगा जब इसके फॉर्म्स ओपन होंगे और इसकी वेबसाइट शुरू हो जाएगी, Counselling स्टार्ट हो जाएगी। फिलहाल आप यहाँ admission पर क्लिक करेंगे, यूजीसीईटी 24 पर क्लिक करेंगे जैसे ही यूजीसीईटी 24 पर क्लिक करेंगे, इस प्रकार का ऑप्शन मिलेगा आपको, online submission of application medical Ayurveda Unani, इस प्रकार का ऑप्शन मिलेगा। ये नोटिस लिखा हुआ है, इस नोटिस में ये लिखा हुआ है कि स्टूडेंट और पेरेंट्स की रिक्वेस्ट के अकॉर्डिंग medical के फॉर्म हैं, जो medical डेंटल के फॉर्म हैं, वो Result के बाद में ओपन होंगे और तीन दिन के लिए ओपन होंगे। ये लास्ट उनके लिए अपॉर्चुनिटी होगी, तो वो फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो ये कर्नाटका और केरला स्टेट के लिए मैंने आपको बता दिया है, इनके फॉर्म रीओपन होंगे। कब रीओपन होंगे ये हम वीडियो बना के बता देंगे, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। कर्नाटका स्टेट की fees के बारे में बता देता हूं, यहाँ सब कुछ मिला के 13 लाख के नियर बाई fees पड़ेगी। यहाँ अदर fees की कॉलेजेस भी हैं जो कम Marks पर मिल जाती हैं, जो 13 लाख पर पड़ेगी fees वो 520 से अब वो Marks वाले कैंडिडेट को seat मिलती है, यहाँ पर मिलने की संभावना है इस बार ऐसा। और जो अदर fees है, यहाँ पर एनआरआई fees है, वो 25 लाख से ऊपर मिलती है पर ईयर के लिए, साढ़े चार साल की fees है, वो कम Marks पर भी मिल जाती है अदर कोटी में। ये कर्नाटका स्टेट के लिए है। बाकी आप इनकी अगर जानकारी लेना चाहते हैं Counselling के बारे में, तो हमारी all india quota की, स्टेट की और ayush वेटनरी की बुक है। state quota की बुक में मैंने केरला, कर्नाटका और सारे स्टेट के बारे में अच्छी तरह से समझा रखा है, कितने private कॉलेज हैं, कितनी fees है उनकी, कितनी हॉस्टल fees है, पिछली बार कितनी Marks पर कट ऑफ गई थी, तो ये सारा सब कुछ मैंने समझा रखा है। इस बार की कट ऑफ जो पिछली बार की कट ऑफ है उससे आप 5 से 15 Marks और ऐड कर लें, कॉलेज वाइज देख लें कि इस कॉलेज में मेरा admission हो सकता है। तो ये जानकारी आप हमारी इस बुक से ले सकते हैं। ऑल इंडिया की जो बुक है उसमें सारी फैसिलिटी, चॉइस लिस्ट वगैरह की, कट ऑफ की सारी फैसिलिटी दे रखी है। डीम्ड में कितनी fees है, कैसे admission ले सकते हैं, Central Pool Quota counselling process के बारे में बता रखा है। ऐसे ही हर एक स्टेट के बारे में समझा रखा है, fees के बारे में, कट ऑफ के बारे में, और हर एक स्टेट का Counselling प्रोसेस अलग होता है उसके बारे में समझा रखा है। चॉइस फिल कैसे करनी है, स्टेट की डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए, और इसमें ayush और वेटनरी के बारे में भी इन बुक्स में अच्छी तरह समझा रखा है कट ऑफ वगैरह के साथ। इसको आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मोर पर क्लिक करेंगे तो तीनों बुक्स के लिंक मिल जाएंगे, या इसको आप हमारी वेबसाइट chopra education dot in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। जिस बुक पर आप क्लिक करेंगे वो डाउनलोड पेज पर आप पहुंच जाएंगे और आप यहां डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी केरला स्टेट और कर्नाटका स्टेट के फॉर्म के रीओपन के बारे में, क्योंकि काफी स्टूडेंट मेरे से भी पूछ रहे थे कि क्या सर कर्नाटका और केरला का फॉर्म रीओपन होगा। काफी स्टूडेंट इससे वंचित रह गए थे क्योंकि अभी Exam लग चुका है, उनको पता लग गया है कि मेरा government में नहीं हो पाएगा तो मैं इन फॉर्म्स को अप्लाई कर दूं। तो ये फॉर्म आप अप्लाई जरूर करें। Fees के बारे में बता देता हूं, एप्लीकेशन fees है वो कर्नाटक स्टेट के लिए 2500 है और केरला स्टेट के लिए 500 है। तो आप इनको अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही ये रीओपन होंगे हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो बाकी जानकारी के साथ आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।